Hello guys, welcome to my channel. तो आज के हम इस video में बात करेंगे कि अगर आपको PCOD या PCOS है तो इसके होते भी आप 15 दिन में गर्भवती कैसे बन सकते हैं। सिर्फ 15 डेज़ में आप pregnancy conceive कर पाएंगे अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगर आपको भी PCOD की समस्या है तो ये प्रेगनेंसी होने में बहुत मुश्किल होगी, लेकिन इस video में हम बात करेंगे कि कैसे हम जल्दी से प्रेग्नेंट हो सकते हैं और PCOD होने के बावजूद हम कैसे pregnancy conceive कर सकते हैं। तो PCOD में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, मतलब आपको हर महीने उम्मीद लगा के आप बैठे रहते हो कि इस बार तो प्रेगनेंसी ज़रूर कंसीव होगी, फिर आप टेस्ट करते हो तो नेगेटिव आता है, इससे स्ट्रेस और ज़्यादा बढ़ जाता है और फिर स्ट्रेस की वजह से हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, जिससे कंसेप्शन के चांसेस और भी ज़्यादा कम हो जाते हैं। अब जितना स्ट्रेस में रहोगे ना उतना आपको कंसीव करने में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, इसलिए आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको पहले तो खुश रहना है। आप अगर हैप्पी रहोगे ना तो आपकी बॉडी में सारे हार्मोनल फ्लक्चुएशन बंद हो जाएंगे, आपके हार्मोन्स एकदम कंट्रोल में रहेंगे और आप जल्दी से कंसीव कर पाओगे। तो स्ट्रेस एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है आपको कंसीव करने में जो बीच में आ रहा है, तो आपको स्ट्रेस कम करना है। तो आपको बता दूं, पहले तो PCOD कोई बीमारी नहीं है, ये एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। इससे आप चाहो तो अच्छे तरीके से, सही तरीके से आप छोटी-छोटी बातों का सिर्फ ध्यान रखें तो ये आपका जल्दी से ठीक हो जाएगा और आप pregnancy conceive कर पाओगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको क्या-क्या करना है ताकि आपको pregnancy conceive हो। पहले तो आपको हेल्दी वेट मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आपको PCOD है तो पहले तो अपना वेट कम कीजिए, 4-5 किलो अगर आप वेट कम कर लेंगे ना तो सारी परेशानियां ठीक होने लगेगी। अगर आपने वेट लूज़ कर लिया तो आपके पीरियड साइकिल रेगुलर हो जाएंगे, आपको टाइम पर ओव्यूलेशन होने लगेगा, जिससे अगर आपको टाइम पर ओव्यूलेशन ही नहीं हो रहा है तो आप प्रेगनेंसी कैसे कंसीव करोगे। तो आप वेट लूज़ करें, आपका सारे प्रॉब्लम्स जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये बात का हमेशा ज़रूर ध्यान रखें कि वेट लूज़ करने में आपको खाना बंद नहीं करना है, 10 दिन में 10 किलो वेट कम नहीं करना है, एक हेल्दी तरीके से वेट लूज़ करना है, ठीक है। तो इससे pregnancy conceive करने के चांसेस 70% तक बढ़ जाएंगे अगर आपका एक हेल्दी वेट रहेगा। हेल्दी बीएमआई के अंदर आपको वेट रखना है, तो अपने वेट का ज़रूर ध्यान रखें। फिर आपको करनी है एक्सरसाइज। आपको डेली एक्सरसाइज करना है जिससे आपका वेट भी कम होगा और एग क्वालिटी भी अच्छी होगी। एक्सरसाइज से बोन डेंसिटी भी बढ़ेगी। PCOD अगर ख़त्म करना है तो एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आप जिम ज्वाइन कर सकते हैं, walking, running, jogging, swimming, dance भी आप कर सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे वो करना है, लेकिन आपको एक्सरसाइज तो, अ, अपने दिन में ज़रूर करना है, ओके।
फिर आपको अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। PCOD में अगर डाइट का खास ध्यान रखें ना तो वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाती है। फ्रेश होम कुक फ़ूड ही आपको खाना है। मैदा, शुगर, राइस, वाइट राइस बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेना है। फिर सॉल्ट अवॉइड करना है, ये सारी चीज़ें आपको अवॉइड करना है। प्रोसेस फ़ूड भी आपको नहीं खाना है, जंक फ़ूड, ऑयली फ़ूड, ये सब आपको अपनी डाइट से निकाल देना है। इससे वेट भी कम होगा और एग क्वालिटी भी अच्छी रहेगी और आपका यूट्रस भी स्ट्रांग रहेगा। अच्छी डाइट लेने से आपका यूट्रस भी प्रिपेयर होगा ताकि आप जल्द से जल्द pregnancy conceive कर पाओ, ठीक है। आपकी बोन डेंसिटी भी ठीक रहेगी। तो ये प्रेगनेंसी के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। फिर फोर्थ आपको करना है, आपको मून चार्ज वाटर लेना है। ये एक ज़रूरी आयुर्वेदिक रेमेडी है PCOS के लिए, ठीक है। अगर आप PCOS के लिए बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट करवा चुके हैं या जो भी कर चुके हैं, तौर तरीके अपना चुके हैं, लेकिन ये वाला आप ज़रूर ट्राई करें। आप मून चार्ज वाटर लें। ये बेसिकली आपके हार्मोनल इम्बैलेंस को ठीक करता है। मून चार्ज वाटर आपको कब लेना है? सुबह उठते ही एम्प्टी स्टमक आपको पीना है। आपको रात को क्या करना है, एक ग्लास बॉटल लेनी है, ठीक है, या पानी का आप ग्लास भी रख सकते हो। इसको आपको टेरेस या बालकनी में रख देना है, ठीक है। तो बालकनी में जहाँ पे आपकी मूनलाइट पड़ती हो वहाँ पे रख देना है। फिर आप जब सुबह उठे तो आपको एम्प्टी स्टमक उसे पी लेना है। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है PCOS के लिए या PCOD के लिए। मतलब कोई भी तरह की आपको हार्मोनल फ्लक्चुएशन हो तो आप मून चार्ज वाटर ले सकते हैं। तीन महीने तक ये मून चार्ज वाटर वाला आप ट्राई करें तो इससे कई महिलाओं को कंसीव हुआ है तीन महीने के अंदर। ये बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आप अब तक नहीं करते हैं तो ये वाला आप ज़रूर ट्राई करना। फिर फिफ्थ है, आपको हेल्दी फैट्स इंक्लूड करने हैं आपके डाइट में। जो अनहेल्दी फैट्स हैं जैसे मैदा, शुगर या ऑयल प्रोसेस फ़ूड, वो सब आपको अवॉइड करना है। लेकिन आपको उसके बदले लेने क्या है डाइट में? हेल्दी फैट्स जैसे कि देसी घी। देसी घी में बहुत अच्छी फैट की मात्रा होती है। ये क्या करता है, आपके बॉडी से अनहेल्दी फैट को कट करता है और हेल्दी फैट को ऐड करता है। फिर आपको नट्स और सीड्स जैसे अलग अलग टाइप के पम्पकिन सीड्स, फ्लैक्स सीड्स और अखरोट, बादाम, फिर ये सब आपको अपनी डाइट में इंक्लूड करना है ताकि आपको अच्छे से प्रोटीन्स, मिनरल्स, आयरन ये सब मिले। फ्लैक्स सीड्स और पम्पकिन सीड्स के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं। फिर आप चिया सीड्स वाटर पी सकते हैं। ये सारी रेमेडीज़ आप कर सकते हैं। और आपको रिफाइंड ऑयल अवॉइड करना है, ठीक है। आप रिफाइंड ऑयल के बदले देसी घी अपनी डाइट में यूज़ कर सकते हैं। कुकिंग में भी आपको बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं करना है। आप थोड़े से घी में कुकिंग कर सकते हैं या ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आप थोड़े थोड़ा सा फैट आपकी बॉडी में जाएगा। बहुत ज़्यादा ऑयली फूड तो अवॉइड ही करना है, इससे हार्मोनल इम्बैलेंस बहुत बिगड़ जाता है, ठीक है। तो आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें। फिर सिक्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको फेनुग्रीक वाटर लेना है।
आप यानी कि मेथी वाटर, ये आप दिन में दो टाइम भी ले सकते हैं। ये एक ऐसी चीज़ है जो सदियों से यूज़ करते आ रहे हैं फर्टिलिटी इंक्रीज़ करने में और हार्मोनल इम्बैलेंस के लिए। ये मेथी वाटर आपके एग क्वालिटी को भी ठीक करेगा, आपके स्किन, हेयर और नेल्स के लिए भी बहुत अच्छा है, आपकी ओवरऑल बॉडी को फ़ायदा पहुंचाएगा। ये बॉडी के ग्लूकोज लेवल को भी ठीक करता है, इंसुलिन लेवल्स को भी कंट्रोल करता है। PCOD में बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है तो ये मेथी वाटर उसे कंट्रोल करता है और वेट लॉस में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ठीक है, तो आपको मेथी वाटर ज़रूर लेना है। मेथी वाटर है, फिर आप सौंफ का पानी ले सकते हैं, अजवाइन वाटर ले सकते हैं, चिया सीड्स वाटर ले सकते हैं। ये सारे आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छे रहेंगे और आपको इसे अपनी डाइट में ज़रूर यूज़ करना है। जीरा वाटर भी, अगर आप हार्मोनल इम्बैलेंस से गुजर रहे हैं ना, तो आप जीरा वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आपका PCOD जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाएगा और आप 15 डेज़ में सिर्फ pregnancy conceive कर पाओगे। और लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आपको हर दो तीन घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहना है। कुछ ना कुछ मतलब ये है, अनहेल्दी बिस्किट्स, चिप्स वगैरह वो सब नहीं खाना है। आपको अपनी डाइट में क्या इंक्लूड करने हैं, फ्रेश फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सैलड, ये सब खाना है। फ्रेश एकदम सीजनल फ्रूट्स, ओके। तो सीजनल फ्रूट्स में अगर आपको एप्पल, स्ट्रॉबेरी, अभी विंटर्स में अगर ये सब आपको मिले ना तो ये बहुत अच्छा है, आपकी फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करेगा, बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदेमंद है। स्ट्रॉबेरीज भी बहुत अच्छी है, तो आप इसे इंक्लूड कर सकते हो। आप ये बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप दिन में दो फ्रूट्स लें और सैलेड भी आपको एक बार दिन में तो लेना ही है। इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें और PCOD जड़, जड़ से एकदम ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, आप 15 डेज़ में अगर pregnancy conceive कर पाए तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात होगी। तो अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इस video को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए लाती रहूँगी। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपके आंसर्स भी ज़रूर दूंगी। Thank you guys.